हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम बात करने वाले हैं Spectral Reflectance Curve के बारे में कि ये कर्व क्या होता है और इसका हम किस तरीके से यूज करने वाले हैं। देखिए, जब हम बात करते हैं हमारे किसी भी टारगेट की, तो जो रेडिएशंस आ रही है टारगेट पे वो क्या करने वाली है, एमिट होने वाली है। अब वो जो हमारा टारगेट है वो क्या करने वाला है, हर एक एनर्जी के साथ अलग बिहेव करेगा। तो वही जो बिहेवियर है उसका, जो उसका स्पेक्ट्रल रिस्पॉन्स होगा, हम उस रिस्पॉन्स को क्या करने वाले हैं आज देखने वाले हैं। हम क्या करने वाले हैं, हम डिफरेंट डिफरेंट टारगेट्स लेंगे, उस पर रेडिएशंस जब आएंगी हम उसका बिहेवियर, उस टारगेट का बिहेवियर क्या करेंगे, नोट करेंगे। और हम क्या करेंगे, इसकी हेल्प से हम डिस्टिंग्विश कर पाएंगे डिफरेंट डिफरेंट मटीरियल्स को। जैसे मान लीजिए हमारा एक टारगेट है वेजिटेशन, एक टारगेट है हमारा रिवर्स, एक टारगेट है हमारा पॉन्ड्स, और एक टारगेट मान लीजिए हमारा सी है। हमको इन सब के बारे में स्टडी करना है। तो हम क्या करने वाले हैं, इंडिविजुअल इनकी स्टडी करेंगे। इंडिविजुअली इनके ऊपर जब सन की रेज आ रही हैं ये किस तरीके से रिस्पॉन्स करते हैं, वो जो रिस्पॉन्ड ये कर रहे हैं हर एक वेवलेंथ पर, कौन सी वेवलेंथ पर ये कितना रिफ्लेक्ट हो रहे हैं, हम क्या करने वाले हैं उसको एक कर्व में ड्रॉ करेंगे। और इसी कर्व का नाम क्या है, Spectral Reflectance Curve. अब ये कर्व हमको क्यों बनाना पड़ा, ये कर्व हमें इसलिए बनाना पड़ा क्योंकि इस कर्व के थ्रू हम क्या करेंगे, हम पता करेंगे कि कौन सा मटेरियल है वो कौन सी वेवलेंथ पे कितना ज्यादा रिफ्लेक्ट होगा। हो सकता है कि आपका मान लीजिए एक वेजिटेशन है, वेजिटेशन है, हो सकता है वो विजिबल में कम रिफ्लेक्ट करता हो और नियर इंफ्रारेड वेव्स में या शॉर्ट वेव में क्या करे वो ज्यादा रिफ्लेक्ट करे। तो ये हमें कैसे पता चलेगा, हम क्या करने वाले हैं, उनकी इंडिविजुअल स्टडी करेंगे। जैसे कि आप कभी बैंक जाते हैं तो बैंक में आपको पैसा निकालना होता है तो वो क्या आपके नाम से आपको पैसे दे देते हैं? नहीं, वो क्या करते हैं, आपका सिग्नेचर लेते हैं, ठीक है, आपका सिग्नेचर या आपका थंब इंप्रेशन लेते हैं। उस थंब इंप्रेशन की हेल्प से क्या करते हैं, वो आपको आपकी मनी दे देते हैं। वैसे ही वैसे ही सेम क्या होता है, इसका भी Spectral Reflectance Curve का भी होता है। आपको जब इमेज, इतनी बड़ी इमेज रहेगी उसमें ढेर सारी चीजें रहेंगी। जब आप सैटेलाइट से इमेज लेते हैं, एक सैटेलाइट जनरली वन थर्ड अपने अर्थ को कवर कर लेता है, तो इतना सारा एरिया जब रहेगा या इमेजेस जब आएंगी तो इस इमेज में क्या एक छोटी सी जानकारी निकालना बहुत आसान रहेगा क्या? नहीं, आसान नहीं रहेगा। हमको क्या करना रहेगा, और वहां से क्या इतनी ऊपर से हमको जो इमेज दिखने वाली है वो क्या सेम इमेज दिखेगी जो मैं यहाँ पे कुछ हाइट से फोटो लूंगी? नहीं। अगर हम यहाँ पे कुछ मीटर्स की हाइट से फोटो लेंगे या उसकी इमेज लेंगे तो वो इमेज हमको अलग दिखेगी, बट वही इमेज अगर मैं सैटेलाइट से लूंगी तो वो इमेज क्या होगी, बिल्कुल डिफरेंट दिखेगी। तो अब हमें क्या करना है, हम देखने वाले हैं किसी भी मटेरियल का बिहेवियर किसके अंडर में, डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ्स के अंडर में, मतलब कि कौन सी वेवलेंथ के साथ आपका मटेरियल कैसे इंटरेक्ट करता है और कैसे रिफ्लेक्ट करता है। अब उससे होगा क्या, जैसे मान लीजिए।
जब वो बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगा, जब भी कोई मटेरियल है बहुत ज़्यादा वेवलेंथ्स को एब्जॉर्ब करेगा तो वो जो इमेज बनती है वो कैसी बनती है, थोड़ी डल बनती है। वहीं पे अगर क्या करेगा, वो बहुत ज़्यादा किसी चीज़ को रिफ्लेक्ट कर रहा है, कोई सी वेवलेंथ है वो उसको रिफ्लेक्ट कर रहा है, तो जब वो रिफ्लेक्ट करेगा तो वो जो इमेज बनती है वो बहुत ज़्यादा ब्राइट बनती है, क्योंकि इमेजेस पे क्या दिखने वाले हैं आपको, डिफरेंट इंप्रेशंस दिखेंगे, कलर्स दिखेंगे, लाइंस दिखेंगी, बट आपको क्लियर समझ में नहीं आने वाला कि ये क्या है। इसीलिए हमको क्या करना है, यहाँ पे हर एक मटेरियल की अब स्टडी करना है। तो अब हम देखने वाले हैं कि कौन-कौन से मटेरियल की हम स्टडी कैसे करेंगे। तो सबसे पहले स्पेक्ट्रल, ये Spectral Reflectance Curve होता क्या है, तो हम इस Spectral Reflectance Curve में एक बेसिक अजम्पशन मानते हैं कि ये जो Spectral Reflectance Curve है ये सबका अलग-अलग इंडिविजुअल बनेगा। हर एक रेडिएशन का, जब रेडिएशन किससे इंटरेक्ट करेगी टारगेट से, तो वो हमको इंडिविजुअल एक कर्व देगी और उसी से हमको क्या पता चलेगा, टारगेट के बारे में इंफॉर्मेशन पता चलेगी और वो उसके बारे में हमें इंफॉर्मेशन हम गेन कर लेंगे। ठीक है, अब हम देखते हैं कि ये स्पेक्ट्रल कर्व है ये किस किस कौन कौन से फैक्टर्स है जिन पे ये डिपेंड करेगा। ठीक है, तो देखिए आप सेम आपका फॉरेस्ट एरिया है, आपने फॉरेस्ट एरिया का कुछ स्पेक्ट्रल कर्व बना लिया कि हाँ ये इतने इस वेवलेंथ में ये इतना ज्यादा ब्राइट दिखता है और इस वेवलेंथ में ये इतना ज्यादा एब्जॉर्ब करता है एनर्जी और इस वेवलेंथ में ये क्या करता है, रेडिएट करता है। बट ये जितनी भी जानकारी हमें मिली है ये पर्टिकुलर कुछ कंडीशंस में मिलेंगी, इसमें कुछ फैक्टर्स होंगे। कौन-कौन से फैक्टर्स हो सकते हैं? पहला फैक्टर है ओरिएंटेशन ऑफ सन। आपका सन का ओरिएंटेशन क्या है? मान लीजिए आपकी यहाँ पे आपका टारगेट है और आपके सन की पोजीशन ये है, ठीक है, तो हो सकता है आपके जो रेडिएशन आ रही है वो जिस एंगल से आ रही है और जहां पे रिफ्लेक्ट होंगी उससे भी क्या होगा, आपका रिजल्ट जो है वो वेरी कर जाएगा। अगर आप ये सोचें कि यहाँ पे सन था और यहाँ पे कुछ जो फील्ड है आपकी या वेजिटेशन है उसका जो Reflectance Curve मिला है आपको वो हो सकता है कुछ और दूसरे रिमोट प्लेस पर चेंज हो जाए। ठीक है, तो सन की ओरिएंटेशन के साथ साथ भी क्या होगा, ये Reflectance Curve चेंज होगा। वहीं पर हाइट का भी, हाइट से भी पड़ेगा आपका। अगर मान लीजिए आपकी हाइट ज्यादा है, आपकी जो सैटेलाइट है उनकी हाइट क्या है, ज्यादा है, तो आपका Reflectance Curve अलग बन के आएगा। वहीं पे अगर आपकी हाइट क्या है, थोड़ी कम है, आप कम हाइट से Remote Sensing कर रहे हैं, तो आपका जो Reflectance Curve है वो क्या रहेगा, अलग रहेगा। साथ साथ में डायरेक्शन ऑफ सेंसर, वो भी इंपॉर्टेंट है कि आपका जो सेंसर है वो कहाँ पे लगा हुआ है। ठीक है, मान लीजिए ये आपका टारगेट है और सेंसर्स यहाँ कहीं लगे हैं, ठीक है, हो सकता है तो आपका जो इंटरेक्शन है वो डिफरेंट हो और कहीं दूसरी जगह लगा है तो आपका इंटरेक्शन डिफरेंट हो। वेदर पर भी डिपेंड करेगा। मान लीजिए कहीं पर ऐसा वेदर है जहाँ पे बहुत ही ह्यूमिडिटी है, तो जब आपके जो रेडिएशंस वापस रिटर्न करेंगे तो स्कैटर हो जाएंगी, बहुत ज़्यादा स्कैटर या एब्जॉर्ब हो जाएंगी, तो आपके वेदर पर भी डिपेंड करेगा। साथ साथ में आपके हेल्थ ऑफ वेजिटेशन पर भी डिपेंड करेगा। मान लीजिए आपने आज एक फील्ड की फोटो ली है, आपने आज उस फील्ड की जब इमेज ली है तो वो हो सकता है बहुत हेल्दी हो, बाद में हो सकता है कि उसकी आ, मतलब कि उसको पानी नहीं मिला या वहां पे कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ गई कि वहां के वेजिटेशन है वो डिग्रेड होने लग गया है। तो अब जो आपको नया स्पेक्ट्रल कर्व मिलेगा, आपको उसके लिए नया स्पेक्ट्रल कर्व निकालना पड़ेगा, वो सेम स्पेक्ट्रल कर्व अब नहीं चलेगा। मीन्स कि इतने इतने सारे फैक्टर्स हैं उस पर क्या डिपेंड करने वाला है, आपका स्पेक्ट्रल कर्व डिपेंड करेगा। तो चलिए अब हम देखते हैं कि कौन-कौन से अर्थ फीचर, मतलब अब हम एक स्पेक्ट्रल कर्व देखेंगे जिसमें हम टिपिकली तीन अर्थ फीचर्स दिखाएंगे जो जनरली मतलब कॉमन फीचर्स दिखाएंगे, जो कि क्या है, वेजिटेशन है, सॉइल है और वाटर है। वेजिटेशन, सॉइल और वाटर में हम देखेंगे कि इनका स्पेक्ट्रल कर्व कैसे बनता है। तो आपको इस स्पेक्ट्रल कर्व में कुछ पीक्स, कुछ वैलीज दिखाई देंगी, ठीक है। जो वैलीज का पोर्शन है वो पोर्शन दिखाएगा प्लांट्स के पिगमेंटेशन, वो पिगमेंट्स को दिखाएगा। वहीं पर हो सकता है आपको कुछ क्या मिले, कुछ कर्व्स वगैरह मिले, तो उस कर्व्स को हम देखते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं इस कर्व को, इस कर्व में क्या है आपकी, इस कर्व में आपको जो हॉरिजॉन्टल एक्सिस है उस पर क्या देखने को मिल रही है, वेवलेंथ देखने को मिल रही है। वहीं पे जो वर्टिकल एक्सिस है वो क्या बता रहा है आपका, रिफ्लेक्टेंस बता रहा है कि कितना पोर्शन है जो रिफ्लेक्ट हो रहा है। ये परसेंटेज में बता रहा है कि जीरो परसेंटेज रिफ्लेक्शन है या ट्वेंटी परसेंट, सिक्सटी परसेंट, ठीक है। और ये जो अगर मान लीजिए आपका कर्व में आपको जहां पे ज्यादा हाइट दिख रही है, मीन्स की ज्यादा रिफ्लेक्ट हुआ है, वहीं पे अगर आपको कहीं पे वैली दिखाई दे रही है, इसका मतलब ज्यादा एब्जॉर्ब हुआ है, ठीक है। तो जहां पे आपको वैली दिखाई देगी it means वहां पे क्या है, ज्यादा एब्जॉर्प्शन है, ठीक। तो आप जब नीचे वेवलेंथ को देखेंगे तो वेवलेंथ कहाँ से स्टार्ट की है हमने, विजिबल रेंज से स्टार्ट की है। विजिबल रेंज से क्यों स्टार्ट की है, क्योंकि जो हमारे सेंसर्स, जनरली हम सेंसर्स में काम करेंगे वो कौन से रेंज में काम करने वाले हैं, विजिबल रेंज में। तो विजिबल रेंज स्टार्ट होती है 0.4 से, तो 0.4 से हमने क्या किया, विजिबल रेंज को स्टार्ट किया। अब ये जो, अब हम क्या देखने वाले हैं, अब हम सिंपल थोड़ी सी वेवलेंथ को देखेंगे। वैसे तो आपने देखा है कि रेडिएशंस तो खूब सारी होती हैं, अल्ट्रावायलेट रेज, गामा रेज से लेकर के रेडियो वेव्स तक होती है, बट यहाँ पे जो हम तीन चीजों की बात कर रहे हैं, कौन कौन सी तीन चीज, वेजिटेशन, सॉइल और वाटर। तो इन तीनों का जिस जनरली जिस वेवलेंथ से कनेक्शन है या जिनको ये ज्यादा जिनसे इंटरेक्ट करती है, हम उनके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहला कर्व जो आपको दिख रहा है वो किसका दिख रहा है आपको, क्लियर वाटर का, क्लियर लेक वाटर। तो आपको लेक वाटर दिखेगा कि ये इंफ्रारेड वेव्स को क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है, क्योंकि वहां पे क्या हो रहा है, ये थोड़ा सा झुक रहा है। वहीं पे ये किसको रिफ्लेक्ट कर रहा है, ये ग्रीन और ब्लू वेव्स को क्या कर रहा है, रिफ्लेक्ट कर रहा है। कौन सा है ये, क्लियर वाटर है। वाटर भी दो टाइप के हमने लिए, एक क्लियर वाटर लिया है और एक टर्बिड वाटर लिया है। क्लियर वाटर क्या कर रहा है आपको, ब्लू कलर को रिफ्लेक्ट कर रहा है ज्यादा, ब्लू ग्रीन को रिफ्लेक्ट कर रहा है। वहीं पे जो आपका टर्बिड वाटर है, टर्बिड वाटर क्या कर रहा है आपको, ब्लू को एब्जॉर्ब कर रहा है, ठीक है, और साथ में ग्रीन रेड को और थोड़ी थोड़ी इंफ्रारेड वेव्स को भी क्या कर रहा है, वो एमिट कर रहा है।
वहीं पे अब हम नेक्स्ट की बात करेंगे तो हमने सॉइल दो टाइप की ली है, पहली ली है वेट सॉइल और दूसरी ली है ड्राई सॉइल। वेट सॉइल में हमने क्या किया है, सॉइल में 20% वाटर ऐड किया है। ये हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, इसीलिए हमने हमारे हिसाब से सॉइल को बनाया है। अब आप जनरली जब हम फोटो लेंगे तो ऑब्वियसली कहीं पर क्या होगा, ड्राई सॉइल मिलेगी, कहीं पे वेट सॉइल मिलेगी। तो हमने एक जनरल, जनरल कंडीशन ले ली है कि वाटर में, सॉइल में क्या है, 20% वाटर है, ठीक है। उसको हमने क्या बोल दिया, वेट सॉइल। तो वेट सॉइल को भी जब आप देखेंगे तो वो क्या कर रही है, ये जो विजिबल रेंज है उसको ज्यादा एब्जॉर्ब नहीं कर रही है, विजिबल रेंज को कम एब्जॉर्ब कर रही है, साथ साथ में क्या कर रही है ये रिफ्लेक्ट भी कम कर रही है। वहीं पर अगर आगे बढ़ के देखें तो ये क्या कर रही है, इंफ्रारेड वेव्स को ये ज्यादा रिफ्लेक्ट कर रही है, ठीक है। किसकी बात कर रहे हैं, वेट सॉइल की। लेकिन अगर हम ड्राई सॉइल और वेट सॉइल को कंपेयर करें तो जो ड्राई सॉइल है वो क्या कर रही है, ज्यादा रिफ्लेक्शन दे रही है। इट मीन्स अगर आपको जो इमेज दिखेगी सैटेलाइट में वो ड्राई सॉइल की ज्यादा ब्राइट इमेज दिखेगी, वहीं पे वेट सॉइल की थोड़ी सी कैसी इमेज दिखेगी, थोड़ी सी डल इमेज दिखेगी। तो आपको समझ में आ जाएगा अगर कोई खाली फील्ड है और वहां पे दो टाइप के अगर अलग अलग फोटोज दिखे हैं, दो फील्ड है और दोनों में अलग अलग फोटो दिखे, एक बहुत डार्क है और एक बहुत ब्राइट सी है, तो हमको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पे वेट सॉइल है और यहाँ पे कौन सी सॉइल है, ड्राई ड्राई सॉइल है। वहीं पर ये सबसे, जैसे कि जो वेट सॉइल है वो किसको सबसे ज्यादा रेडिएट कर रही है, नियर इंफ्रारेड वेव्स को, और वहीं पे अगर ड्राई सॉइल की बात करें तो वो किसको एमिट कर रही है, शॉर्ट इंफ्रारेड वेव्स को। तो अभी हमने किसकी बात कर ली, वाटर की और सॉइल की। अब आगे हम किसको देखने वाले हैं, वेजिटेशन को। वेजिटेशन को आप देखेंगे तो ये एब्जॉर्ब किसको कर रहा है, ये सबसे ज्यादा एब्जॉर्ब कर रहा है ब्लू, ग्रीन और रेड। इट मींस ये जो वेजिटेशन है ये विजिबल लाइट को सबसे ज्यादा एब्जॉर्ब कर रहा है। बट एमिट किसको कर रहा है, सिर्फ और सिर्फ आपको दिखेगा कि जहां पे ग्रीन है वहां पे एक हाई पीक आया हुआ है, मतलब कि जो ग्रीन कलर है वो क्या है, ज्यादा रिफ्लेक्ट हो रहा है। वहीं पे अगर आप थोड़ा और आगे बढ़ के देखेंगे तो ये नियर इंफ्रारेड वेव्स को बहुत ज्यादा एमिट कर रही है, शॉर्ट वेव को भी एमिट कर रही है, बट सबसे ज्यादा जिसको ये एमिट कर रही है वो कौन सी वेव्स है, नियर इंफ्रारेड वेव्स है, जो कि हमको विजिबली हमको दिखाई नहीं देती है। तो हमने क्या देखा आज, आज हमने देखा इसमें कि किस तरीके से जो डिफरेंट डिफरेंट वेव्स है वो कैसे रिएक्ट करेंगी जब इनको डिफरेंट वेवलेंथ से ये इंटरेक्ट करेंगी, ठीक है। अब नेक्स्ट क्लास में हम क्या देखने वाले हैं, डिफरेंट टाइप के रिजोल्यूशंस। Thank you.